अगर आप लोग भी ऑर्गेनिक तरीके से सब्जियाँ खाने का शौक़ रखते हैं तो आप इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा ज़रूर देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपके साथ कुछ ऐसी केयर टिप्स शेयर करने वाले हैं और साथ में हम आपको कुछ ऐसे ऑर्गेनिक फर्टिलाइजरों के बारे में बताएँगे जिससे आपका भी लौकी का पौधा इसी प्रकार से फलों और फूलों से भर जाएगा। और चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं किस प्रकार से आपको केयर करनी है और कौन-कौन से आपको ऑर्गेनिक फर्टिलाइजरों का यूज करना है। तो दोस्तों, आप सामने देख सकते हैं एक ही जगह पर इस टाइम पर कम से कम 15 से 20 फल लगे हुए हैं। यानी कि दोस्तों, हमने यहाँ पर लीप्सों को हटा दिया है, क्योंकि लीप्सों को बिना हटाए हुए ये जो फल हैं आपको नज़र नहीं आते, इसलिए हमने यहाँ पर से लीप्सों को हटा दिया है। और आप सामने देख सकते हैं जैसे पौधे की ग्रोथ हो रही है, यानी कि पौधे की लीप्स निकल रही हैं, उन्हीं जगह पर से छोटे-छोटे फल फूल निकलना शुरू हो रहे हैं, जो कि आप सामने देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं केयर के बारे में कि केयर आपको किस प्रकार से करनी है जिससे आपका भी लौकी का पौधा इसी प्रकार से फलों से भर जाए। तो दोस्तों, जब भी आपके लौकी के पौधे की ग्रोथ हो रही है लेकिन उस पर फल फूल नहीं बन रहा है, उस टाइम पर आपको ग्रोथ को कट कर देना है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, हमने यहाँ पर इस पौधे की ग्रोथ को कट किया था, उसी जगह पे से नई नई ब्रांचेस निकलना शुरू हो चुके हैं, जो कि आप सामने देख सकते हैं। और उन्हीं ब्रांच में से आपको फल भी दिखा देता हूँ। आप सामने देख पा रहे होंगे जैसे पौधे की नई ब्रांच निकली है, साथ ही साथ उसमें से जो लीव्स यानी कि पत्ता निकला हुआ है, उसी जगह पर से फल निकल कर रेडी हो चुका है। और भी दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, आप ये जो ब्रांच देख रहे हैं इसी में भी इसी प्रकार से फल फूल आना शुरू हो चुका है। यानी कि दोस्तों इसी प्रकार से हर एक ब्रांच को हमने कट किया था और हर एक ब्रांच में से इसी प्रकार से फल फूल आना शुरू हो चुका है, जो कि नई ब्रांचेस निकली हैं उन्हीं में से ग्रोथ हो रही है और साथ ही साथ फल फूल आना शुरू हो रहा है। उसी प्रकार से हमारा लौकी का पौधा फलों और फूलों से भरा हुआ है। तो दोस्तों केयर में इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। दूसरा पॉइंट, आपको पौधे की 10 से 15 दिन के बाद में गुड़ाई अवश्य कर देनी है। गुड़ाई करने से होता क्या है कि जो पौधे की रूट्स होती हैं वह चारों तरफ फैलने लगती हैं और साथ ही साथ पौधे की रूट्सों को ऑक्सीजन मिल जाती है और पौधा भी अच्छी तरीके से ग्रोथ करता रहता है। और दोस्तों जब भी आपके पौधे पर इस प्रकार से यानी कि छोटे-छोटे फल फूल आना शुरू हो चुके हैं, लेकिन उसमें आप ज़्यादा ओवर वाटरिंग कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप ज़्यादा ओवर वाटरिंग करेंगे तो आपके पौधे पर जो छोटे-छोटे फल फूल आए हुए हैं वह फलों में कन्वर्ट होने से पहले ही झड़ जाएंगे या फिर आपके लौकी के पौधे पर छोटे-छोटे फल हैं वह काले पड़ करके सूख जाएंगे। तो दोस्तों इस चीज़ का भी आपको विशेष ध्यान रखना है और आपको साथ ही साथ गुड़ाई करने के वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद भी लगा देना है। अगर आप इतना काम कर लेंगे तो आपका भी लौकी का पौधा फलों और फूलों से इसी प्रकार से भरा रहेगा। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं आपको कौन-कौन सी चीज़ें डालनी है और इसके साथ में ऑर्गेनिक कौन कौन सी चीज़ों का इस्तेमाल करना है। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं, चलते हैं पौधे की रूट्सों की ओर। तो आप सामने देख सकते हैं हम आ चुके हैं पौधे की रूट्सों की ओर। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम इस पौधे की गुड़ाई कर लेते हैं। गुड़ाई करते समय भी एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि पौधे की जितनी गहरी गुड़ाई करनी है जिससे पौधे की रूट्स कटने ना पाएँ। अगर पौधे की रूट्स कट जाती हैं तो पौधा सूख भी सकता है। तो दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से गुड़ाई करना शुरू कर दिया है। और आप जो हमारे हाथ में देख पा रहे हैं, ये जो इस पौधे में घास था उसे भी हमने निकाल करके तैयार कर दिया है। तो दोस्तों जब भी हम आपको बताते हैं कि जो बेकार में घास वगैरह निकल आता है और पोषक तत्वों को ग्रहण करता रहता है और पौधे में पोषक तत्वों की कमी होने के कारण से या तो पौधे पर फल फूल नहीं आते हैं या फिर पौधे पर फल फूल आया हुआ है वह फलों में कन्वर्ट होने से पहले ही झड़ जाएगा। तो दोस्तों इस चीज़ का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। तो दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर गोबर की खाद ले रखी है। ये फिलहाल फुली डिकम्पोज नहीं है, फिलहाल हमारे पास में यही गोबर की खाद थी जिसे हम यूज कर रहे हैं। तो दोस्तों इसे हमने 50 ग्राम के लगभग इस पौधे में डाल करके तैयार कर दिया है। तो चलिए इस सॉइल में भी हमें अच्छी तरीके से मिक्स कर देते हैं। तो आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से, यानी कि जो पौधे की सॉइल थी और साथ में जो हमने वर्मी कंपोस्ट डाला था उसे हमने अच्छी तरीके से मिक्स करके रेडी कर दिया है। तो दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक खाली बर्तन में डेढ़ लीटर के लगभग पानी लेकर के तैयार कर दिया है। तो दोस्तों इतना काम करने के बाद में आपको कौन सी चीज़ें लेनी है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप जो मेरे हाथ में देख पा रहे हैं ये है सीवीड। सीवीड को हमने यहाँ पर एक चम्मच के तकरीबन लिया हुआ है और हमने इस पानी में डाल करके भी तैयार कर दिया है। तो दोस्तों इतना काम करने के बाद में इसे अच्छी तरीके से घोल भी लेना है। आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसे अच्छी तरीके से हाथ की सहायता से घोल करके तैयार कर दिया है, यानी कि जो हमारा फर्टिलाइजर वह पूरी तरीके से बन करके रेडी हो चुका है। तो चलिए दोस्तों हमने जो पौधे की गुड़ाई की हुई है उसमें चारों तरफ इस बनाए हुए फर्टिलाइजर को डाल लेते हैं। तो दोस्तों आप सामने देख सकते हैं हमने यहाँ पर बनाए हुए फर्टिलाइजर को इस लौकी के पौधे में डाल करके तैयार कर दिया है। तो दोस्तों आप इतना काम कर लेंगे तो आपका भी लौकी का पौधा इसी प्रकार से फलों और फूलों से भर जाएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.